प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं ना? देखिए, आपका टॉपिक है संयुक्त तथा आधे अक्षर। आपने संयुक्त अक्षर पढ़े ना, जो दो वर्णों से मिलकर बनते हैं, जैसे क्षत्रिय, त्रिशूल, क्या ज्ञानी और श्र से श्रमिक, ये वाले शब्द। आज हम पढ़ेंगे आधे अक्षर। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, बोल बोल कर पढ़ो। तो सबसे पहले तो आप ये सीखिए, आप पहचानोगे कैसे कि ये अक्षर आधा है या पूरा है। जो पहले से ही आधा बन रहा है वो तो आधा है ही, लेकिन आधा शब्द लिखते कैसे हैं ये भी आपको पता है, यहाँ दिया हुआ है। लेकिन सिर्फ आपको एक आधा वर्ण ही लिखना है तो किस तरह लिखेंगे, जैसा कि यहाँ दिया है। देखिए यहाँ पर दो हैं आपके क, एक ये रहा, एक ये रहा, लेकिन इन दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों में अंतर ये है, इसके नीचे ये एक देखो आपको निशान दिख रहा है, इसको हम हलंत बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हलंत। आप याद कर लीजिएगा, हलंत। और इस वर्ण के नीचे हलंत नहीं है, तो इनमें अंतर यही है। लेकिन हलंत लग जाने से, यानी कि किसी भी वर्ण के नीचे अगर हलंत लग जाता है तो वो वर्ण जो है आधा हो जाता है। कैसा हो जाता है? आधा हो जाता है। और इसके नीचे हलंत नहीं है, इसका मतलब ये वाला जो क है वो आधा नहीं है। तो इसको देखिए यहाँ लिखा गया है आधा क और पूरे क के साथ। उसी तरह ये देखिए यहाँ पर आधा ट और ये पूरा ट, तो देखिए ये इस तरह से बनाया है। अब देखिए आधे क और पूरे क, यानी इनको ये एक ही जैसे दो वर्ण हैं, एक ही हैं लेकिन इनके दो रूप हैं, एक आधा एक पूरा। तो इसको हम बोलेंगे आधे अक्षर। क्या बोलेंगे? आधे अक्षर, या फिर इनको द्वैत व्यंजन भी हम कह सकते हैं। देखिए जो एक जैसे हैं इन्हें द्वैत व्यंजन कहेंगे, और जो अलग अलग होते हैं जैसे च और छ, तो इन्हें हम आधे अक्षर बोलेंगे। ये आधा है, ये पूरा है। तो देखिए इसको मिलाकर बनेगा दूसरा कोई शब्द है, जैसे यहाँ है मक्का। क्या ये मक्का? अब देखिए इसको पढ़ने में पता कैसे चल रहा है कि इसमें आधा भी शब्द आएगा, आधा वर्ण भी आएगा और पूरा वर्ण भी आएगा। देखिए ध्यान से सुनना, मक्का, एक बीच में हल्का सा हम रुकते हैं तो देखिए सिर्फ म बोलकर हम नहीं रुके, हमने क्या म क्या हम म बोलकर रुक रहे हैं यहाँ? देखिए यहाँ तो म बोलकर रुके और इसमें म का। देखिए पहले वाले में हमने म बोला और दूसरे वाले में म, यानी कि हल्का सा क, तो वो हो गया हमारा आधा वाला वर्ण। देखिए ये रहा, और फिर का। तो इस तरह हमें आधे वर्ण की पहचान होती है। देखिए यह कुछ शब्द हैं, वर्ण हैं जो आधे हैं, उनके नीचे हलंत लगा है, फिर पूरे वर्ण के साथ वो मिलकर किस तरह लिखे जाते हैं। ये देखिए आधा च, पूरा च, आधा ना, पूरा ना। तो देखिए ये सब क्या है, हमारे आधे अक्षर है। तो इन्हीं के द्वारा देखिए यहाँ कुछ शब्द बने हुए हैं, जैसे ट वाला खट्टा पट्टा, त से कुत्ता गत्ता, म वाले अम्मा पम्मी। आप और भी लिख सकते हो मम्मी, है ना, मम्मी लिख सकते हो आप। गुच्छा अच्छा, आप बच्चा लिख सकते हो, सॉरी बच्चा तो हम यहाँ लिखेंगे जब इसमें दोनों चा आते हैं, है ना। तो अब आपका होमवर्क यही है, आपको इसी तरह ये पूरा और ये एक पेज पर ये और एक पेज पर ये पूरा जो है आपको अपनी कार्य पुस्तिका में करना है और इन शब्दों को बार-बार पढ़ना है। ठीक है बेटा, तो इस तरह आपके आपको वर्णों के बारे में जितनी भी जानकारी देनी थी वो पूरी होती है। ठीक है बेटा, बाय बाय।